क्लास करने के बाद ऐसा नहीं होता कभी कि तुमने क्लास खतम की और अगले दिन फिर मूठा के आ गए घर पर पढ़ना होता है रिवीजन करना होता है नोट्स बनाने होते हैं करते हो नहीं करते जरूर ये वाई करना फिर फॉर सिफ क्लास का डिवरेशन ही सब कुछ नहीं है हाँ क्लास में अगर आपने बहुत अच्छे से एक्टिव होके समझ ली चीज है तो आपका रिवीजन में कम टाइम लगेगा इसका वाला ये नहीं कि आप रिवीजन ना करो भाई रिवाइस कर रहा ना तो तुम्हें ऐसा लगेगा कि सर बहुत सारा चल रहा है लगेगा भाई तब को लगता है तो इसका अलए यह नहीं है कि तुम पढ़ना ही बंद करो बहुत ज्यादा देख गया सर तर हम तो फिजिक्स भी पढ़ रहे हैं कैमिस्ट्री भी बढ़ रहे हैं बायो भ सुंद मेहनत करता है तो बहुत सारे एक्जामपल है वाई ऐसे अभी आप जेई का रिजल्ट वाला देखो वीडियो जो डाला है अलक्सर ने क्या है उसके पास कुछ नहीं है पिर भी सेलेक्ट हुआ ना जिसको नहीं पढ़ना है ना वो दस बहाने डूण लेता है मेहनत करनी पड़ेगी भाई सेलेक्ट होना है तो इसका कोई अल्टरनेट नहीं है आप सोचो कि हम दो बस पेपर देने जाएंगे और उस दिन दूपर वाला बोलेगा भाई यह इसका फस्क का यह आंसर है सेकेंड का यह आरी कोई आसान काम नहीं है जो लोग जो काम तुम अजब तुम्हें कोई कैसे मानेगा कि तुम बहुत बड़ी इंसान हो या कुछ भी हो तुम तुम तुमारे उपर कैसे भरूता करेगा नहीं मालो तुमको कलको डॉक्टर बनना है तो यह एक्जाम तुम क्वालीफाई करोगे फिर बेडिकल कॉलिज में जाओगे वहां प कुछ कुछ का सेलेक्ET-चन नहीं होता है अ दे से ज़्यादा जनता झु なù..? इसी चक्कर में है कि सर एक तो क्या है न बहुत कम्प्लेन है जनता की बहुत कम्प्लेन्ट कर बिकलॉग हो रहा है तरो बाउर ज्याएक तुम्हारा ब्रक हो कीसे जाता है तरम नहींननी आतीं मैं अपने उपर ठीक है कोई जैनुविन केसे कोई बीमार पढ़ गया वो समझ में आता है लेकिन तुम पढ़ते हैं नहीं है और सब्सक्राइब हो जाता है सर बैक लोग होके स्टेड़ी बता दीजिए एक तो तुम्हें स्टेड़ी बहुत चाहिए यह सब छोड़ो पकवा से यह सब मेहनत करनी पड़ेगी सदियों से यही परंपरा चली आ रही है बिना मेहनत के उसनी मिलेगा